असलाम लेकुम दोस्ते मेरा नाम ताबश और आप देख रहें मेरी ये वीडियो ऑन ताशिफाई यूट्यूब चैनल और आज की वीडियो में मैं आपको लाइव एक ट्रेट दिखाऊंगा जो मैं अपनी जो मैं स्ट्रेटीजी लर्न की है ऐस न्यू ट्रेडर उसमें मैं स लिए अब ही मैंने इक और प्लेस किया है वह मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि उसमें मैंने कैसे स्टॉप फॉस सराथ किया और फिर मैं आपको उसकी प्रोग्र्स भी बताऊंगा कि जिस क्रेशी प्रीजी पर चलकर मैंने इसको भात किया है क्या यह और यह वीडियो मैंने अब टेक्निकल अनालेसिस पर पोस्ट करने शुरू किये पहली वीडियो पोस्ट किये जिन्होंने सीखना है बिलकुल बेसिक से पोस्ट कर रहा हूं ताकि एक जिस बंदे ने कभी अश्ट ट्रेडिंग के स्पैलिंग भी निना लिखे उसको भी वीड यहीं इन्फर्मेशन मेरे खिल से हजारों वीडियो में आपको पड़ी भी मिलेगी यहर मैने आज एक ट्रेड मारी है जैसे कर दो ट्रेड मारना तो ट्रेड मैने मारी है जी हम आजाते हैं इस अच्छा यह क्या चीज़ जारी चीज़े मैंने बताने कि कल मैंने पहली यहां पर मैंने यह मूविंग एवरिज अपराइज है और गरीन केंडल जस्ट अब भाफ दा मूविंग एवरिज है तो मैंने परचेस की है वह 54-45 पर की है और अब मैं उसका स्टॉप लॉस लगा रहा हूँ अब मैंने उसका stop loss लगाया है कि 52.65 पे इसका stop loss लग जाए कि अगर ये शेर 52.65 से नीचे जाता है तो मेरे शेर जो उसे वो sell कर दे वो मैंने क्यांसे निकाला है मैंने जो पिछली दो candle है उनका जो bottom है वो मैंने निकाला है मैं एक एक जिससे खाऊंगा आपको believe me मैं पहले खुड ट्राइ का रहा हूँ मैं पहले खुड लर्निंग का रहा हूँ इसलिए मैं record का रहा हूँ शायद मैं भी ये पोस्ट भी ना करूँ शायद मैं ये कुछ हरसे बात पोस्ट करूँ ताके मेरी अगर कुछ मिस्टेक है तो मैं पहले उसको find out कर लिए देखें मेरे इस चैनल का मकसद यह है कि आप लोगों को गुरू बनाना है एक दूसरे से सीख के गुरू बना है हर एक की strategy अच्छी होती है जिबस आपने strategy को सीखना उससे stick रहना है उससे सीखना यह नहीं कि अब यह नहीं चली अब अगली YouTube वीडियो पर चलता हूँ अब यह नहीं चली अब अगली YouTube वीडियो पर चलता हूँ देखें successful trader वह होता है जिसका strike rate 5-60% हो यह बड़ा successful trader होता है यह अगर आपने 10 trades की हैं तो उसमें से सरफ 5-6 trades है आपकी जीतेंगी और यह बड़ा अच्छा success rate है और 4 trades में आप stop loss आपका touch करेगा ठीक है मुझे नहीं पता ही मेरा भी stop loss touch करना है कि नहीं ठीक है मैं थोड़ा सा मैंने जरा 100 से start किया है मैंने एक चीज़ को आज miss किया है क्यूंकि मैंने देखना था कि मैं कितन 200 kron lose करूंगा क्यूंकि मैंने 100 share अगर मैंने 1000 share उठाय होते होता है मैं 2000 kron lose करता मैं इसके पर proper वीडियो द बनाऊंगा कि आपने risk कैसे manage करना risk management is the most important way अगर आप risk management नहीं करते तो आप safely securely long term basis पे किसी strategy के मताबग trade नहीं कर सकते आप blindly trade करेंगे आप पैसा lose करेंगे एक दिन आप एक दिन पैसा ऐसा lose करेंगे कि आप ऐसे भागेंगे इस चीज से वह काम नहीं करना हमने हमने tips के उपर काम नहीं करना हमने अपने knowledge पर समझ के खुद से सीख के काम करना है यह मैंने भी buy किया है और इसको अब मैं इसका क्याना है जो है stop gain जो उनसा है वो लगाने लग लगा दिया है 54.5 पर खृदा और 52 पर मैंने इसका वो लगा दिया तो तकरीबन धाई धाई का फरेक है तो अब मैं इसको तकरीबन दो का फरेक है तो अब मैं इसमें एड करता हूं टू मल्टिप्लाइव ए टू लेंकि दो मेरा stop loss है तो मैं सारा सिखाओंगा भाई अभी बीडाल दूंगा मार्कित में यह मैंने जी और लगा दिया है stop loss का 52.65 आप देख सकते हैं 52.65 अगर मार्किन में प्राइस टाच की तो मेरा यह stop loss हो जाएगा और मुझे 200 क्राउन का पर नुक्सान होगा यह मैंने order send कर दिया जी place stop loss order यह आप देख सकते हैं यह स्टे यह मै मैंने swing trade गिया तो मैंने अगले आठ दिन तक लगा दिया है यह order ठीक है जी इसी तरह अब मैं एक और order लगाने लगा हूं ठीक है अगर यह equal होता है क्या हमने price find की थी हमने price find की थी कि अगर यह equal होता है मैंने buy किया है इसको 52.6 पर मैंने stop loss लगाया और मैंने इसको buy किया 54.35 पर 54.35 55.35 56.35 तो मैं 56.35 के उपर इसको लगा दूंगा इसका order 56.35 तो मैं कहता हूं कि जी हायर और equal होता है 50 52 आपको अगर समझ नहीं आ रही है तो अभी बेशका आप फिकर ना करें जब मेरी वीडियो देख लेंगे ना सारी और मेरी जब स्क्राइब को फॉलो करेंगे तब ये वीडियो देखना आपको समझाएगी 56.35 56.35 ठीक है जी अच्छा मैं ये चैनल फॉलो करता हूं यूट्यूब पे बहुत ही कमाल का बंदा है बहुत ही कमाल का बंदा है मैंने और उस बंदेने एक ही बात की बार बार यार एक स्क्रा हुई आप बेशक उसके चैनल पर जाके सीखना या मेरे से जैसे एक स्टूडन ने कैसे समझ के उन चीज़ों के इंप्लिमेंट किया यह देखना यह अब मैं भी कर रहा हूं चीज़ने ठीक है यह मैं कहता हूं जी मैंने सेल ओडर लगाना है सेल अडर लगा दे मेरा अब देखें यह निचे देखें गोर से मैंने आज खरीदा 54.35 मैंने खरीदा है आज की डेट में ठीक है आज की डेट में और मैंने एक और लगाया सेल ओडर 52.65 भाई अगर यह नीचे चला गया ना 52.65 पर मेरा सेल कर दे मैं सरफ 2 क्राउं इस वाली ट्रेड में लोगा ल रहा हूं ठीक है और उसके बाद यह लगा दिया जी 56.35 मैंने स्टॉप गें लगा दिया ठीक है अच्छा अब मैं सरफ आपको समझाना ही चाहरा हूं किसी की स्ट्राटेजी सही यह गलत नहीं होती स्ट्राटेजी वो सही है जो आपके दिमाग में आपको समझ आ रहा है कि मैं कर किया रहा हूं बिलीव मी मैंने इस ट्रेडिंग प्लैक्फॉर्म के पर डेड़ डेड़ लाख कराऊं के एक शेर खरीदे में विदाव्ट एविवन लॉइं कि मैं कर किया रहा था मैं यह इसिज़ टेस्ट इस इस आंटेस्टिमार नालेज ठीक है और यह मैं आप लोगों तक लेके आना चाहते हूं नौलेज यह नहीं है वो लेकिन आप मुझे पता है कि पिया रहाँ हूं व्óbया पता है कि इफने स्पॉर्ट के प्रैक्टिस के इन्हें कीजिए मैं सपोर्ट की वीडियो लेकि आ रहा हूं मुझे असल में उसका जो चैनल है बहुत मज़ेका है बहुत डिटेल में जाते हैं वो लेकिन हर बंदे से सीखने का एक स्टाइल होता है मेरे स्टाइल को कुछ लोग परसांद करें करें या ताबिस इस तरहां से सिखाता है यह तो पताते ही कुछ नहीं है यू हव तो फाइंड डाट परसन जिससे सीखना आपको समझ में आए अब मैंने आपको कैंडल्स वाली वीडियो डाली इसको जागे एक दमाद देखें मैंने समझाने की कोशिश क्या की है एनिवेस जी यह एक मैंने आपको लाइव ट्रेड जोंसी है वो रिकॉर्ड करके थ्री फाइफ पे मेरा ये जोंसा है थिश्ति शिकस पॉयंट थ्री फैव लेकी यहां पर अगर जाए यहां पर अगर जाए तो 56.35 यहां पर अगर जाए यह मैंने बल्के एक लाइन आपको बना देता हूं मेरा 56.3 ये इस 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 माइ टारगेट 56.35 ठीक है जी यह मैंने लगा दिया है इधर सेल ओडर 56.35 और यह मेरा जोंसा है स्टॉप लॉस ओडर है और 52. कितने का स्टॉप लॉस लगाया है हमने 52.65 पे ठीक है अब यह आपने कर दिया जब आप प्रैक्टिस कर लेंगे ना इसकी तो यह इस तरह जाएगा काम ठीक है यह लगा दिया अब आपने बैठें नहीं रहा ना सारा दिन जाएं जाकर जॉब करें जो भी ट्रेडिंग करनी है तो मैक्सिममम प्रेडिंग क्रेडिंग करनी तो चार बहुत बहुत हैं पांच बहुत ज़्याद से ज़्याद नहीं करना ठीक है। यह भी बताऊँ का कितना डेली ट्रेड करना आप में सारा दिन स्क्रीन पर ऐसे नहीं बैंद नहीं ये बस काम हो गया लग गया अब यह या तो मेरे ली लॉस है ठीक और आपको बताता रोंग आगे और इधार हम कहते हैं कि यह जूंसी है यह जो उनसी है यह स्टॉप लॉस है ठीक है जी लेट से वाट अपन यह मैंने काफी वैसे है अगर मैं देखू तो मेरा जो स्टॉप गेन है यह अच्छा खासा बने लगा दिया है विकॉस यहां पर रिजिस्टंस आई थी यह देखें यह रिजिस्टंस थी यहां से समझ में आ रही है ना उनके लिए तो लंबी छोटी वीडियो कोई नहीं होती ट्रेंडिंग से लेटेड वादर्वाइज यह 11-12 मिनट की वीडियो इतनी ही लैंट होगी यारता कि आप लोगों को थोड़ा सा डीप में जागे मैं भागना नहीं जाता जल्दी जल्दी और यह कर दिया यह कर दिया जो देख रहो उसको समझ नहीं आया यार हुआ क्या मैंने वीडियो पोस्ट किया हर कैंडल हर कैंडल का एक अपना यह लेखें इदर यह रिजिस्टन्स आई थी मूविंग आवरिज के उपर नीचे गई प्र फिर यहां से यहां से नीचे जागे यह कि आए वर ही इसकी बहुत बाद बड़ी यह ग्रीन की सिसके बाद गृ प्रार्किट खुली है प्राइस उपर फिर नीचे रिजिस्टन्स आई है ठीक है जी फिर और फिर प्राइस है अब कितनी ग्रीन केंडल से अभी तक यह आज की तो एक ही ग्रीन केंडल वनिये मैं आज कर देखना चाहता था कि आपको थोड़ासा आइडिया हो के वाट यू दू सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि न्या ट्रेटर जोंसा है वो कहता है बस मैं सारा कुछ सीख लूँ फाबनाची भी सीख लूँ इलियोट पैटरंस भी सीख लूँ और वो ऐसे फैंसी पैटरन ही बनाते रहते हैं ट्रेड मारते नहीं है वो अपनी वीडियो में कहता हो जिसको में फालो करें कि सौदा मारा है कि नहीं सौदा नहीं मारते हैं अगर आपको वीडियो थोड़ी सी एक्साइटिंग लगी आपको थोड़ा सा इंट्रस्ट बेल्ड हुआ है तो लेट सी डैट देखें यह स्टॉप लॉस हिट होता है यह स्टॉप गेन और एक लास् लूस करना है तो फिर आप यह डिसाइड करेंगे कि मैंने कितना लूस करना है रिस्क मैनेजमेंट जब आपके कंट्रोल में होगी न हर चीज दैन यू विल सेफ डू ट्रेडिंग अपना बहुत ख्याल रहें कि खुश्रे में लिए दौा कर दें अल्हाफिस